Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएँगे झींगा फ्राई और ये झींगा फ्राई काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना, इस तरीके से ज़रूर बनाना, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये वाला झींगा जो है, बड़ा वाला झींगा है, हमने लिया है। कई साइज़ के झींगा आते हैं, छोटे बड़े, तो हमने ये बड़े वाले साइज़ के लिए हैं। और ये हमने लिया है ढाई सौ ग्राम झींगा फ़िश और इसको हमने अच्छे से धो लिया है और इसको हमने जो छिलका वगैरह होता है मछली वाले से ही हटवा लिए थे और मछली वाले क्लीन करके दे देते हैं। तो हमने इसको चार पांच बार अच्छे से धो लिया है। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच नमक या फिर स्वाद अनुसार, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधे छोटे चम्मच मिर्च पाउडर, आधे छोटे चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। तो हमने यहाँ सारे सूखे मसाले डाल दिए हैं। और ये वाला जो फ़िश होता है, ये बड़ा वाला फ़िश है, ये काफ़ी टेस्टी लगता है। और बड़े वाले फ़िश को अगर इस तरीके से आप फ्राई करेंगे तो ये काफ़ी अलग लगेगा खाने में। और ये हम डालेंगे इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर जो है बिल्कुल ऑप्शनल है। और ये हम डाल रहे हैं इसमें चार पांच बूंदे नींबू का रस, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और कॉर्नफ्लोर की जगह आप चाहे तो चावल का आटा डाल सकते हैं एक चम्मच, या फिर एक चम्मच आप मैदा डाल सकते हैं, या फिर एक चम्मच आप बेसन डाल सकते हैं। और या अगर कुछ नहीं डालना चाहते आप तो सिर्फ सूखे मसाले और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल करके आप फ्राई कर लें, तब भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। हम इसको अच्छे से मिला देंगे ताकि सारे फिश के ऊपर अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाए। कॉर्नफ्लोर डालने से होता यह है कि जब हम फ़िश फ्राई करते हैं तो काफ़ी अच्छा इसमें क्रिस्पीनेस आता है, बहुत ही अच्छा लगता है इस तरीके से खाने में। हमने यहाँ गैस पर एक पैन रखा है और गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे। पैन में हमने डाला है एक चम्मच सरसों का तेल। हम इसको सरसों के तेल में ही फ्राई करेंगे, आप चाहे तो दूसरा तेल भी इसमें यूज कर सकते हैं। तेल जब अच्छा गर्म हो जाए, जैसे देख सकते हैं आप धुआं सा निकल रहा है तेल में से, तेल हमारा अच्छा गर्म है तभी हम इसमें फ़िश डालेंगे। तेल गर्म नहीं होगा तो ये फ़िश जो है चिपक जाएगा पैन में। उसके बाद एक एक करके हम पूरे पैन में फ़िश डाल देंगे।
तो हमने इसको पूरे पैन में डाल दिया है और इसको हमने चार पाँच मिनट तक एक तरफ से सेक लिया है। और एक तरफ से सेकने के बाद बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। और जो फ़िश अगर आसानी से ना उल्टे, पलटने के टाइम आपको दिक्कत आए तो आप समझ जाइए कि वो अभी अच्छे से फ्राई नहीं हुआ है। जब ये अच्छे से सीख जाता है तो बहुत ही आसानी से ये हट जाता है पैन में से। जैसे कि ये देख रहे हैं, ये लग रहा है अच्छे से अभी फ्राई नहीं हुआ तो इसको मैं ऐसे छोड़ दूँगी थोड़ी देर और एक मिनट के लिए। और जो फ्राई हो चुका है उसको हम पलट देंगे। और दोनों तरफ से भी हम तीन चार मिनट के लिए हम दूसरे तरफ से भी हम इसको सेक लेंगे। तो हमने यहाँ सारे फिश को पलट दिया है और ये दोनों ही तरफ से अच्छे से सेक चुका है। अब हम क्या करेंगे, गैस के फ्लेम को करेंगे बिल्कुल लो और लो फ्लेम पे दो तीन मिनट तक इसको हम और पकाएंगे ताकि फ़िश हमारा अंदर तक अच्छे से पक जाए। आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने इसमें ज़्यादा तेल नहीं डाला है, थोड़ा सा ही तेल डाल करके फ्राई किया है। और इस तरीके से आप चेक भी कर सकते हैं कि हमारा फ़िश जो है पका है कि नहीं। तो मुझे लग रहा है कि अभी ये अच्छे से नहीं पका है। दो मिनट तक और हम पकने देंगे। और जब आप इसको फ्राई करें तो आप इसको कवर करके करें, क्योंकि तेल के छींटे बहुत ज़्यादा पड़ते हैं फ़िश फ्राई करते वक्त। और दो मिनट हमने इसको और पका लिया है और अब हमारा फ़िश अंदर तक अच्छे से पक गया है। तो अब हम कर देंगे गैस को ऑफ और इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। और ये लीजिए हमारा सारा झींगा फ़िश यहाँ पर फ्राई हो गया है और कितना बढ़िया लग रहा है देखने में और कितना अच्छा इसमें क्रिस्पीनेस आ गया है, देख सकते हैं। जो हमने कॉर्नफ्लोर डाला था इसके ऊपर आप चाहे तो कच्चा प्याज थोड़ा सा काट करके डाल सकते हैं, बारीक काट करके, और नींबू का रस निचोड़ करके खाइए और हरी मिर्च लेकर काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।